हम लोग बात करें ईरान के द्वारा इसराइल पर हुए अटैक के बारे में। जैसा कि हम जानते हैं कि सैटरडे की नाइट से लेकर आज संडे मॉर्निंग तक ईरान के द्वारा जो है लगातार इसराइल पर अटैक किए जा रहे हैं और ये अटैक जो हैं ड्रोन के माध्यम से किए जा रहे हैं, बैलिस्टिक मिसाइल के माध्यम से किए जा रहे हैं और क्रूज मिसाइल के माध्यम से किए जा रहे हैं। ठीक है, जैसा कि बताया जा रहा है कि तीन सौ तीस, 330 ड्रोन से जो है अटैक हो चुका है इजराइल के ऊपर और इसमें से अधिकतर जो ये हमले हैं उनको जो है निरस्त किया जा चुका है, ऐसा इजराइल की तरफ से वक्तव्य जारी किया गया है। ठीक है, अब हम बात करेंगे कि आखिर, आखिर ईरान ने जो है इजराइल पे अटैक क्यों किया। और सबसे पहले हम लोग ये बता दें कि ये जो ईरान के द्वारा लॉन्च किया गया ऑपरेशन है, उस ऑपरेशन का नाम ट्रू, उस ऑपरेशन का जो नाम रखा गया है ट्रू प्रॉमिस। ठीक है, तो ट्रू प्रॉमिस ऑपरेशन जो है इजराइल के खिलाफ ईरान के द्वारा चलाया जा रहा है। अब बात यह आती है कि आखिर ईरान जो है इस तरह का ऑपरेशन क्यों लॉन्च किया। तो ये कहानी स्टार्ट होती है 1 अप्रैल को। ठीक है, क्योंकि 1 अप्रैल को सीरिया की जो कैपिटल है दमिश्क, ध्यान दीजिएगा, सीरिया की कैपिटल दमिश्क में उसका जो वाणिज्यिक दूतावास होता है, कॉन्सुलेट होता है, वहाँ पे इजराइल के द्वारा अटैक होता है। ठीक है, और इजराइल के द्वारा अटैक होने की वजह से जो ईरान के टॉप ऑफिशियल कमांडर हैं उनकी डेथ होती है। ठीक है, तो इसी चीज़ का बदला लेने के लिए ईरान ने जो है ट्रू प्रॉमिस जो है ऑपरेशन लॉन्च किया है और उसके तहत, उसके तहत कल मतलब कि सैटरडे से लेकर अभी मॉर्निंग संडे तक ये अटैक जो है वो जारी है ईरान की तरफ से। और सबसे, सबसे जो आ, बड़ी बात यह है कि ईरान, ईरान जो है पहली बार अपनी सरजमी से जो है डायरेक्ट इजराइल पर अटैक कर रहा है। ठीक, इससे पहले ईरान और इजराइल के बीच में जो है युद्ध होते थे, प्रॉक्सी वार हुआ करते थे। ठीक है, लेकिन अब जो है वो डायरेक्ट वार होता है, अपनी ज़मीन से जो है वो दूसरे के टेरिटरी में इंटरफेयर करना, ठीक है, या अटैक करना। तो मामला क्या था 1 अप्रैल का? तो 1 अप्रैल को सीरिया में जो वाणिज्यिक दूतावास पर हमले के बाद ईरान ने बदला लेने की बात कही थी। ठीक है, तो जो ईरान का जो वाणिज्यिक दूतावास था, कॉन्सुलेट था, वहाँ पे इजराइल के द्वारा, तथाकथित इजराइल के द्वारा जो है अटैक किया गया था और इसी का बदला लेने के लिए जो है ईरान ने इजराइल पे कल अटैक किया। ठीक है, और इस हमले में जैसा कि मैंने बताया कि एक टॉप कमांडर सहित जो है वो 7 सैन्य अफसरों की मौत हुई थी। तो ये बहुत बड़ी जो है घटना थी 1 अप्रैल की और इसी का बदला जो है ईरान जो है इजराइल से ले रहा है। ठीक, और, और एक और चीज़ ध्यान देने वाली बात है कि इसमें जो ये जो अटैक था दमिश्क में, जो ईरान का जो कॉन्सुलेट था, इसमें इजराइल ने जो है वो एक्सेप्ट नहीं किया है कि हमने अटैक किया है और ये भी नहीं बात माना है कि हमने नहीं किया है। ठीक है, तो इस, इस अटैक के ऊपर जो है इजराइल जो है वो साइलेंट रहा। ठीक, तो इजराइल ने ना तो इस हमले की पुष्टि की और ना ही इससे इनकार किया कि हमने हमला जो है वो नहीं किया था। तो कुल मिला के बात ये थी कि ईरान जो है वो मान चुका था कि ये जो अटैक है वो किसी और ने नहीं किया है, वो इजराइल नहीं किया है और इसी वजह से, इसी वजह से इनके खिलाफ जो है ऑपरेशन ट्रू प्रॉमिस जो है वो स्टार्ट किया। थोड़ी सी हम लोग जो है इसकी जियोपॉलिटिक्स की बात करेंगे।
जियोपॉलिटिक्स में सबसे पहले जो जो मिडिल ईस्ट का मैप है उसको देखना बहुत ज़रूरी है, ठीक। यहाँ पे देखिए आप ईरान की पोजीशन, ये है ईरान और इजराइल। इजराइल ये एक जो छोटा सा ये जो पोर्शन आप देख रहे हैं, ठीक है, ये पोर्शन है इजराइल का, ठीक, और इसमें से कुछ पोर्शन जो है वो वेस्ट बैंक का भी है, ठीक, जिस पे इजराइल पे इजराइल का जो है कंट्रोल नहीं है। तो इसको जो है थोड़ा मैं दूसरे कलर से दिखाना चाहूँगा वेस्ट बैंक को। तो वेस्ट बैंक जो है इसमें से ये थोड़ा सा पोर्शन जो है वेस्ट बैंक का है। तो ये जो स्थिति है वो इजराइल की है और ये है ईरान, ठीक। तो ईरान जो है यहाँ से अटैक किया है कहाँ पे, इजराइल पे। ये फर्स्ट टाइम हुआ है कि जब ईरान ने डायरेक्ट अपने अपने धरती से जो है इजराइल पे अटैक हुआ है। जैसा कि मैंने बोला कि इजराइल और ईरान के बीच में पहले बहुत बार जो है प्रॉक्सी वार हो चुके हैं, ठीक। अभी जो मामला हुआ था एक अप्रैल को, वो सीरिया की जो कैपिटल है दमिश्क, ठीक, सीरिया की जो कैपिटल है दमिश्क, वहाँ पे जो वाणिज्यिक दूतावास था वहाँ पे इजराइल के द्वारा जो है एयर अटैक किया गया था और जिसमें जो है एक टॉप ऑफिशियल के साथ में जो है सात लोगों की मौत हुई थी और इसी का बदला जो है ईरान जो है इजराइल से ले रहा है, ठीक। तो एक्चुअली में ये जो कन्फ्लिक्ट है वो आज का नहीं है, ये दशकों पुराना है, ठीक। और हाल फिलहाल में देखा जाए तो जो गाज़ा और इजराइल जो वार है, ठीक, उसकी भी उसका भी जो कंट्रीब्यूशन जो है वो इसमें इस जो है कन्फ्लिक्ट के बीच में वो दिखता है। एक्चुअली में गाज़ा में जो हमास विद्रोही हैं, ठीक, मिलिटेंट हैं, उस हमास का सपोर्टर है ईरान, ठीक। और यही नहीं, जो लेबनान में हिजबुल्लाह है उसको भी सपोर्ट करता है कौन, ये ईरान। तो कुल मिला के ये जो मिडल ईस्ट की अगर बात किया जाए तो इजराइल जो है ईरान, इधर यमन, इधर सीरिया, लेबनान और ईरान के अंदर भी अगर बात किया जाए तो वेस्ट बैंक इन इनसे जो है घिरा हुआ है, ठीक। और करंट अगर सिनेरियो देखा जाए तो ईरान, यमन, सीरिया, लेबनान और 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 इधर जो है जॉर्डन और वेस्ट बैंक, ये सब जो है वो एक साइड में है और यहाँ पे एक तरफा जो है जो दिखता है वो इजराइल दिखता है। लेकिन इजराइल जो है इन परिस्थितियों में भी जो अकेला नहीं है, इसके सपोर्ट में यूएसए खड़ा है, प्लस यूरोप जो है पूरा इसके साथ में खड़ा है। तो अभी जो ईरान के द्वारा इस तरीके का अटैक इजराइल पे किया गया, उसकी जो भर्सना जो है फ्रांस की तरफ से की जा चुकी है, ब्रिटेन की तरफ से किया जा चुका है, ठीक, और जर्मनी ने भी जो है इस तरह के अटैक को जो है वो दुखद बताया है। और अमेरिका का कहना यह है, ब्रिटेन का भी कहना यह है कि इजराइल के साथ हम जो है पूरी तरीके से खड़े हैं, ठीक। तो इजराइल भले यहाँ पे आपको दिखता होगा जियोपॉलिटिक्स के हिसाब से कि यहाँ पे अकेले है, लेकिन ये अकेला नहीं है, ठीक। तो अभी जो करंट सिचुएशन है, सिचुएशन ये है कि ईरान ईरान जो है इस जिद पे आ चुका है कि भले उसका कुछ भी हो जाए, कितना भी नुकसान हो जाए, वह इजराइल को छोड़ेगा नहीं, ठीक।
अब इजराइल के पास अगर, इजराइल के संदर्भ में अगर बात किया जाए तो इजराइल को जो एक जो चिंता है या एक डर है वह यह है कि ईरान के पास जो न्यूक्लियर वीपन है, ठीक, तो कहीं ऐसा ना हो कि ईरान के द्वारा जो है वो न्यूक्लियर वीपन जो है इस्तेमाल किए जा सकें, ठीक है, तो इस तरह की संभावना है। अब जो अटैक हुआ है यहाँ पे जो इजराइल जो है वो भी जो है वो शांत बैठने वाला नहीं है, ठीक। तो इसमें जो नेतन्याहू हैं, बेंजा-, बेंजामिन नेतन्याहू जो कि इजराइल के प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने एक वार कैबिनेट की बैठक की है और वार कैबिनेट में डिसीजन ये लिया गया है कि आ, ये जो सिचुएशन है इससे पहले तो निपटा जाए और इसका जो है जवाब दिया जाएगा, ठीक है। तो जो इजराइल डिफेंस फोर्स है उसके तरफ से यह वक्तव्य जारी किया गया है कि इसका जो है बदला जरूर लिया जाएगा, ठीक। तो ये हैं इजराइल के प्राइम मिनिस्टर, सॉरी इजराइल के रक्षा मंत्री। तो इजराइल के रक्षा मंत्री योवाव गैलांट, इनका स्टेटमेंट ये है कि अमेरिका और बाकी अमेरिका और बाकी सहयोगियों के साथ मिलकर हम इजराइल के क्षेत्र को सुरक्षित रखने में कामयाब रहे हैं और बेहद ही मामूली नुकसान हुआ है। जो सैटरडे को जो अटैक ईरान के द्वारा इजराइल पे किया गया है उसको जो है बहुत ही मामूली नुकसान के तरफ से देखते हैं, ठीक है। एक जो खबर आ रही है कि एक जो है आठ या दस साल की जो बच्ची है वही जो है वो आ, मतलब वो जो है वो आ, उसको जो है नुकसान पहुंचा है, ठीक। अदरवाइज कोई मेजर जो है वो नुकसान इजराइल को नहीं पहुंचा है, ठीक। लेकिन फिर भी यहाँ पे इजराइल जो है वो शांत नहीं होने वाला है, ठीक। इसको जो है एक बदले के रूप में जो है इसका जवाब दिया जाएगा, ऐसा स्टेटमेंट जो है प्रधानमंत्री नेतन्याहू के द्वारा भी दिया जा रहा है और वहाँ के इजराइल के जो रक्षा मंत्री है उनके द्वारा भी दिया जा रहा है, ठीक। अब जैसा कि मैंने बताया कि जो ये ईरान है, ईरान की अगर पोजीशन देखिए आप, ठीक, तो ईरान यहाँ पे है जिसकी बाउंड्री जो है इजराइल से बिल्कुल नहीं लगती है, लेकिन ईरान के साथ में ये यमन है, इराक है, सीरिया है, इधर वेस्ट बैंक है। ये क्या है कि ये ईरान के सपोर्टर है। तो जो ईरान के सपोर्टर है वो इन इन देशों में है, ठीक। और इजराइल के साथ जो बॉर्डर है सीरिया और इधर वेस्ट बैंक तो उसी में आता है, ठीक। तो सीरिया, लेबनान, ये जो देश हैं इनमें इसके जो सपोर्टर हैं वो यहाँ पे जो है वो ऑपरेट करते हैं, ठीक। तो भले जो है डायरेक्ट बाउंड्री शेयर नहीं है, लेकिन इसके द्वारा इसके द्वारा जो पोषित जो मिलिटेंट ग्रुप है यहाँ पे ऑपरेशनल जो है वो ऑपरेशन वाले स्टेट में है। तो इस वजह से इजराइल की समस्या जो है यहाँ पे बढ़ सकती है।
और अभी जो भी वार होते थे वह जो है वो डायरेक्ट ईरान अपने धरती से नहीं करता था, अपनी लैंड से नहीं करता था, लेकिन जो सैटरडे का जो अटैक हुआ वह जो है डायरेक्ट जो है वो ईरान से जो है वो किया गया और इसमें जो है यमन से भी अटैक हुआ है और सीरिया से भी अटैक हुआ है। तो ये चीज़ ध्यान रखना है कि जो इजराइल पे जो अटैक हो रहा है केवल और केवल जो है ईरान की धरती से ही नहीं हो रहा है, यहाँ पे जो इसके जो सपोर्टर हैं यमन में और सीरिया में, लेबनान में, यहाँ से भी जो इजराइल पे अटैक हो रहे हैं। तो जो ड्रोन्स आ रहे हैं, बैलिस्टिक मिसाइलें आ रही हैं, जो क्रूज मिसाइलें आ रही हैं, इन तीन चार देशों के साथ, तीन चार देशों से आ रही हैं एक साथ, ठीक है। और एक और चीज़, जो एक्सोस्फेरिक जो मिसाइल है उसका भी इस्तेमाल जो है ईरान के द्वारा किया जा रहा है। तो एक्सोस्फेरिक जो मिसाइल का मतलब ये है कि ऐसे मिसाइल जो, ऐसी मिसाइल जो एटमॉस्फेयर के बाहर पहुंचे और फिर जो है वो अटैक करे। तो इजराइल के पास जो है एक एरो सिस्टम है, एरो सिस्टम, और एरो सिस्टम की खासियत ये है, ध्यान दीजिएगा, एरो सिस्टम की खासियत ये है कि यह जो है एक्सोस्फीयर जो मिसाइलें होती हैं उनको भी इंटरसेप्ट कर देता है, ठीक है। इंटरसेप्ट का मतलब यह है कि उनको भी ध्वस्त कर देता है। तो इस तरह के जो भी हालात उत्पन्न होंगे, जिस तरह की भी टेक्नोलॉजी या वीपन्स जो है इस्तेमाल किया जाएगा ईरान के द्वारा, उसका पुरजोर जवाब देने की स्थिति में इजराइल है, ठीक, खुद सक्षम है। और इसके साथ में इसके सपोर्ट में जो है वो ब्रिटिश आर्मी भी है, ठीक है, ब्रिटिश आर्मी के साथ में यूएसए की भी आर्मी है। तो कुल मिला के इजराइल केवल दिखता है कि यहाँ पे अकेला है, लेकिन वो अकेला नहीं है। आगे हम लोग बात करेंगे कि जो न्यूक्लियर सेंटर है ईरान में, ठीक है, न्यूक्लियर सेंटर जो ईरान में है वह अराक, नटांज और इस्फहान, ये जो तीन जगह हैं यहाँ पे न्यूक्लियर न्यूक्लियर सेंटर है ईरान का, ठीक। अगर इजराइल इनको नेस्तो नाबूद करना चाहें तो उसके जो है वो दो तरीके के रास्ते हैं, एक, एक जो है वो नॉर्थ और दूसरा जो है साउथ, ठीक है, और तीसरा भी है डायरेक्ट, ठीक है। तो अगर यहाँ पे इजराइल की पोजीशन हम देखें यहाँ पे, ठीक है, तो ये है इजराइल। इजराइल जो है ये जो न्यूक्लियर जो सेंटर हैं अराक, नटांज, इस्फा, इस्फहान, इनको ख़त्म करने के लिए या तो डायरेक्ट यहाँ से जो है वो अटैक कर दे इन सेंटर्स पे जहाँ पे न्यूक्लियर वेपन्स जो है बनाए जाने की संभावना व्यक्त की जाती है, ठीक, या जो है इधर टर्की होते हुए ऊपर साउथ से जो है अटैक किया जाए इन सेंटर्स पे, या जो है साउथ जॉर्डन, जॉर्डन, सऊदी अरेबिया होते हुए जो है यहाँ पे अटैक किया जाए इस तरीके से। तो इस तरीके की जो बात की जा रही है कि जो न्यूक्लियर सेंटर है ईरान के पास, जहाँ पे न्यूक्लियर वेपन बनाए जाने की संभावना है, उसको नेस्तो नाबूद करने के ये जो स्ट्रेटजी हो सकती है, ये जो पाथ हो सकते हैं इसराइल के द्वारा, ठीक। तो ये केवल जो है संभावना है और जो केवल जो डर है इसराइल को, केवल और केवल इनके पास जो न्यूक्लियर वेपन है उसकी वजह से, अदरवाइज़ ईरान की जो टेक्नोलॉजी है इतनी हाई फाई नहीं है जो कि इसराइल से वो सामना कर सके, ठीक। और जैसा कि आप देख रहे हैं कि इसराइल के पास ऐसी ऐसी मिसाइलें हैं कि इसराइल यहीं से कंट्रोल करते हुए जो है डायरेक्ट यहाँ पे ईरान को जो है नेस्तो नाबूद कर सकता है, ठीक। अब, अब बात ये आती है कि आखिर इस वार का अंत क्या होगा, क्या ये जो है वर्ल्ड वार थर्ड की सिचुएशन क्रिएट हो रही है? तो देखिए यहाँ पे केवल दिखता है कि ईरान टू इजराइल जो वार है, ठीक, लेकिन यहाँ पे ईरान टू इजराइल वार नहीं है, यहाँ पे जो है कई देश जो है वो शामिल होते हुए दिखाई पड़ते हैं। जैसे, जैसे कि मैंने बताया कि ये इजराइल, इजराइल के सपोर्ट में उधर जो है United State of America USA जो है हमेशा खड़ा रहता है। यूएसए के जो राष्ट्रपति हैं जो बिडेन, वो कहते हैं कि हर, हर कंडीशन में जो है हम इजराइल के साथ हैं। प्लस ये पूरा जो यूरोप है वो इजराइल के सपोर्ट में रहता है, ठीक। तो एक तो एक गोल ये हो गया, ठीक। और दूसरा जो पक्ष है इधर जो है ईरान, तो ईरान भी यहाँ पे देखिए अकेला नहीं है। जैसा कि मैंने बताया कि यहाँ जो मिडल ईस्ट की जो मैक्सिमम कंट्री है, ठीक, इधर सऊदी अरब को छोड़ दिया जाए तो इधर ईरान, यमन, इधर सीरिया, लेबनान, ये इन सब के साथ में, इन सब के साथ में बात करें तो चाइना के भी सपोर्ट जो है वो ईरान को मिला हुआ है, चाइना का सपोर्ट मिला है तो रूस का भी सपोर्ट मिला हुआ है, ठीक। जैसा कि यूक्रेन और रूस के वार में क्या था कि यूक्रेन के सपोर्ट में क्या था, ये पूरा नाटो ग्रुप था जिसमें लगभग पूरा यूरोप आता है और यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका था। तो अगर देखा जाए तो यहाँ पे जो है एक बाईपोलर वर्ल्ड दिखाई पड़ता है, मतलब दो पक्ष दिखाई पड़ते हैं और किसी भी वार में जो है वो दो पक्ष ही होते हैं, ठीक। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, तो इजराइल के साथ आप देख रहे हैं ये पूरा जो है ये पश्चिम वेस्ट है और इधर ईरान के साथ में आपको जो है खड़ा हुआ क्या दिख जाएगा, रूस, चीन, यमन, सीरिया, इराक, ठीक, ये सब जो देश हैं वो रूस के, ईरान के साथ जो है खड़े हुए नज़र आ सकते हैं, ठीक। और एक और चीज़, यहाँ पे जो है अगर ताइवान की बात किया जाए, ठीक, ये ताइवान की अगर बात किया जाए तो ताइवान का भी कन्फ्लिक्ट ऐसा है कि ताइवान के सपोर्ट में रहता है यूएसए, ठीक है। जब ताइवान और चाइना के कन्फ्लिक्ट की बात आती है तो ताइवान के साथ जो है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका खड़ा रहता है। और, और इस कंडीशन में क्या हो सकता है कि चाइना, रूस, इधर ईरान, और सीरिया, इराक, ये सब एक साइड में और दूसरे साइड में यूएसए, पूरा यूरोप, इजराइल तो है ही, ठीक है। तो ये सब जो है एक बाईपोलर वर्ल्ड क्रिएट करेंगे, जो कि सेकेंड वर्ल्ड वार के टाइम में या जो फर्स्ट वर्ल्ड वार था उसके टाइम में इस तरह की सिचुएशन क्रिएट हुई थी। तो अगर अभी जो हाल फिलहाल की स्थिति है ईरान और इसराइल के बीच में, इस कन्फ्लिक्ट को जो है किसी तरीके से अगर शांत ना किया जाए तो no doubt world war third जो है देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो और जो जैसे अफ्रीकन देश हुए, चाहे अगर एशिया में अपने देश भारत की बात किया जाए, ठीक, तो इस तरह के जो या जो इधर ये इधर बात करें हम साउथ अमेरिका के, तो ये जो देश हैं ये बाईपोलर वर्ल्ड में जो है वो न्यूट्रल ही रहेंगे, इनका जो है एक्टिव पार्टिसिपेशन नहीं होगा, ठीक। अब भारत का तो स्टैंड साफ क्लियर है कि वो वार के पक्ष में कभी भी नहीं रहता, वो शांति के पक्ष में रहता है। और इसी फिलॉसफी को जो है फॉलो करते, आ, मतलब कि आ, जो यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के चेयरपर्सन हैं, ठीक, एंटोनियो गुटेरेस, इनका भी कहना है कि जो करेंट वर्ल्ड है, ठीक है, करेंट वर्ल्ड है वो एक नए वार को जो है नहीं झेल सकता है। तो उनका जो स्टेटमेंट है वो पढ़ लेते हैं। तो संयुक्त राष्ट्र के जो महासचिव एंटोनियो गुटेरेस, उन्होंने सभी पक्षों से जो संयम बरतने के लिए अपील की है, सभी जो हैं वो संयमित रहें, ठीक। और उन्होंने कहा है कि मैं बार बार इस बात पर जोर देता हूँ कि न तो ये क्षेत्र और न ही दुनिया एक और युद्ध झेल सकता है, ठीक। तो इनका कहना ये है कि किसी भी कंडीशन में इस इस क्षेत्र में जो है युद्ध नहीं होना चाहिए, और वह क्षेत्र तो छोड़ दीजिए, पूरा जो वर्ल्ड की बात किया जाए, ठीक है, पूरा विश्व जो है कोई युद्ध झेल नहीं सकता है। तो अभी जो वर्तमान स्थिति है वह उस क्षेत्र और पूरे विश्व के लिए ये हिदायत दिए हैं एंटोनियो गुटेरेस, जो कि यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के महासचिव हैं, कि इस युद्ध को जो है रोका जाए, ठीक, शांति स्थापित किया जाए और शांति में ही भलाई है, ठीक। तो यह वीडियो आपको कैसा लगा, जैसा भी लगा हो आप अपने सुझाव जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।